बुद्ध का श्राद्ध। पर श्राद्ध में जो श्रेय आता है, वो पाली का शब्द नहीं है। और श्रेय चूँकि शय से, आधे शय से और आधे र से मिलके बनता है, और जो शय शब्द है, जो शलजम में आता है, जो शहर में आता है, वो पाली का नहीं है, वो पुराना शब्द भारत का नहीं है। इसलिए श्रेय जो बनता है, वो पाली का या बुद्ध का शब्द नहीं है, बुद्ध ने कभी उसको इस्तेमाल नहीं किया। तो फिर बुद्ध का श्राद्ध कैसे है? अगर आप एक शब्द को देखेंगे, शब्द का नाम है सास, से आका डंडा से, सास। सास का मतलब होता है अनुशासन, डिसिप्लिन। और अगर सास में आप वी लगा दें तो वी लगाने से वो वी सास हो जाता है, यानी कि कुछ विशेष, कुछ दोनों तरह से विश्वास हो गया। और इसको अगर संस्कृत करें तो ये विश्वास हो गया। तो विश्वास शब्द जो बना है वो सास से बना है। ऐसे ही जो शब्द बने हुए हैं जिसको कहते हैं सद। सद का मतलब होता है शब्द हो गया, यानी जो हम लफ्ज़ बोलते हैं या बहुत सारे शब्द होते हैं, शब्द होते हैं, तो उनको अल्फाज बोलते हैं, वर्ड्स बोलते हैं। उसी तरह जो सद्द शब्द है, सद्द के बाद में बहुत बारीक एक डिफरेंस आता है जिसको बोलते हैं सद्द, यानी से आधा ध और द, सद्द। तो सद्द और सद्द में सिर्फ द का और आधे ध का अंतर है। तो सद्द जो होता है, सद्द का मतलब होता है साथ। आपने पढ़ा होगा सद्धिंग पंचशीलं भंते देथ मी, यानी कि ती शरणन सद्धिंग पंचशीलं देथ में भंते। तो सद्धिंग का मतलब होता है साथ, यानी कि जो साथ होता है त्रिशरण के साथ में पंचशील भी दें भंते, ऐसा बार बार आप सुनते हैं। तो ये सद्द जो बना है शब्द, इसका मतलब होता है साथ। और अगर इसको संस्कृत करें, हम मॉडिफाइड करें आज की जो मिलावटी भाषा है उसके अनुसार, जो पाली में मिक्स की गई है, तो वो बनता है सद्द से श्रद्ध, यानी श्रद्धा। तो श्रद्ध बना और श्रद्ध से श्रद्धा बना, श्रद्धा से श्रद्धा बना, तो ये श्रद्धा बनता है। तो श्रद्धा जो होता है वो साथ को बोलते हैं, यानी कि अगर आपकी किसी में श्रद्धा है, आपकी श्रद्धा है, तो आप उसके साथ हैं, यानी उसके साथ हैं। तो उसमें बाद में कहते हैं कि श्रद्धा का मतलब विश्वास है, यानी विश्वास है, जबकि विश्वास का मतलब होता है कि उसका डिसिप्लिन मेंटेन करना, दोनों तरह से डिसिप्लिन करना, उसका जो डिसिप्लिन है यानी कि अनुशासन में रहना।
जो अगला शब्द आता है वो आता है साध। अब ये जो साध शब्द है ये है बुद्ध का श्राद्ध, क्योंकि साध शब्द को मॉडिफाइड करके श्राद्ध बनाया गया है। दरअसल ये ओरिजिनल जो शब्द है ये है साध। तो साध शब्द बना कैसे है? दरअसल स और ध से मिलके बना है। स और ध को जोड़ा गया है तो सद होता है और बाद में इसको साध करके बोला गया। तो साध का मतलब होता है, स माने होता है निज को, स्वयं को, और धय मारण होता है धारण करना, यानी कि निज को धारण करना या जो चीज़ है निज से वो धारण करना, जो समझाए आपने वो धारण करना, या जो आपको दिया गया है वो धारण करना, या जो नेचुरल है उसको धारण करना। बेसिकली यहाँ बुद्ध के हिसाब से और पाली के हिसाब से जो नेचुरल है, जो नेचुरल लॉ है, उसको साधना मतलब उसको धारण करना। तो जब हम कहते हैं कि इसने ये बात साध ली, तो इसका मतलब है कि उसने वो धारण कर ली। या जब हम ये कहते हैं कि वो साधक है, इसका मतलब है कि वो धारण कर रहा है निज में, यानी कि वो धारण करने की अवस्था में धारण करने वाला है तो साधक है। और जो साध लेता है, यानी कि जो धारण कर लेता है, उसको कहते हैं साधु, यानी कि वो व्यक्ति बन जाता है, साधु बन जाता है। उसने साध लिया, धारण कर लिया तो वो साधु हो गया, यानी निज को धारण करने वाला वंतु, यानी कि वो व्यक्ति हो गया। तो जब हम कहते हैं साधु साधु साधु, इसका मतलब ये कहते हैं कि निज को धारण किया, निज को धारण किया, निज को धारण किया, या धारण करने वाला, धारण करने वाला, या धारण करने वाला, या प्रकृति को धारण करने वाला, प्रकृति को धारण करने वाला, प्रकृति को धारण करने वाला, या बोलेंगे बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, क्योंकि प्रकृति को धारण करना अच्छा होता है। तो ऐसा ही हो, ऐसा ही हो, ऐसा ही हो। या इसको बाद में अगर अरबी भाषा में कहें तो कहेंगे आमीन आमीन आमीन, यानी ऐसा ही हो। तो जो साधु शब्द है, जो साध शब्द है, उस साध शब्द को बाद में श्राद्ध बनाया गया। तो धारण कैसे करते थे पहले ये समझें कि क्या धारण करना है क्या नहीं, क्योंकि बुद्ध का अगर श्राद्ध है तो कैसा है, बुद्ध का साध है तो कैसा है। महीना चल रहा है, वप मंगल खत्म हुआ है। वप मंगल उत्सव क्या होता है? वप मंगल उत्सव होता है बीज को बोने का उत्सव। पुराने समय, बुद्ध के समय, बुद्ध से पहले बुद्ध ने भी इसको खूब मनाया है। जब खेतों में बीज बोए जाते थे तो वो अपने खेतों में जाते थे, तो वहाँ वप मंगल उत्सव होता था। और खेत भी क्या थे? दरअसल दही बोए जाते थे, धान बोए जाते थे, चावल बोए जाते थे। तो चावल वहाँ जो निकलता था, वहाँ पर जो चावल का पौधा होता था उसको जगह जगह रोपा जाता था और वो सारा पूरा गांव, पूरा कबीला, पूरा एरिया सारा उन खेतों में होता था, वहाँ उत्सव मनता था, उसको वप मंगल उत्सव कहते थे। तो वप मंगल उत्सव जा चुका है, जिसको आज के समय आप क्या बोलते हैं, गणपति बप्पा मोरया, यानी नाम बदल गया है, वप उसी में है, तो गणपति बप्पा मोरया। तो गणपति बप्पा मोरया जा चुका है और जो धान है, जो दही है, जो चावल हैं, वो बोए जा चुके हैं। अब सिर्फ वहाँ पानी देखना है कि जो बारिश का पानी है वो कितना रुका हुआ है खेतों में, क्योंकि सिंचाई का साधन बारिश का पानी होता था पहले, उसको मेड़ बना के बांधना है। और इधर भिक्खुओं के जाने का समय आ रहा है, क्योंकि भिक्खुओं को दो महीने हो गए हैं वस्सावास में, और दो महीने के बाद में उनके जाने का समय आ गया है, क्योंकि अब जैसे ही वो जाएंगे उनका समय पूरा होगा वस्सावास का, वैसे ही उनको तैयारी करनी है। उधर जो लोग हैं उनको भी खेतों में जाना है, काम करना है, क्योंकि उनकी फसल है, वहाँ उनको देखना है। तो ये सिस्टम बनाया गया कि भिक्खु चूंकि गांव के आसपास रहते हैं, नगर के आसपास रहते हैं, निगम के आसपास रहते हैं, तो वहाँ उनको खाना भी पहुँचाना है। और खाना पहुँचाने के साथ साथ में नियम भी बांधना है, क्योंकि सारे लोग खाना नहीं पहुँचा सकते, इसलिए one by one by one by एक सिस्टम बनाया गया। क्या सिस्टम बनाया गया? सिस्टम ये बनाया गया कि जो उनको खाना लेके जाएगा वो उपोसथ करेगा, और वो उपोसथ करेगा तो वो क्या करेगा उपोसथ में? उपपोषण, यानी कि अपने जो माता और पिता हैं उनकी जो अच्छाई है उनका उपपोषण करेगा, साधना करेगा, साध करेगा, vipassana करेगा। तो vipassana साधना करने के लिए वो अपना सर भी मुंडवाएगा, यानी गंजा भी होगा, और कपड़े भी हल्के पहनेगा, मोस्टली सफ़ेद ही होते थे तो सफ़ेद कपड़े पहनेगा। तो वो वहाँ भिक्खुओं के पास जाएगा, जाके उनसे उपोसथ के सील लेगा, आठों सील लेगा, सील लेके वहाँ उपोसथ करेगा और उसके घर वाले वहाँ खाना लेके पहुँचेंगे, या वो भिक्खु संघ को अपने यहाँ बुलाएगा, जैसा भी सिस्टम आसानी से हो सके। उसको संघ दाना, पिंडदाना या भिक्खुओं का भोजन दान उसको बोला करते थे। तो कौन करेगा इसको, क्योंकि डे बंधे हुए हैं। तो ये तय हुआ कि जिसके माता पिता जिस दिन मरे हैं उस दिन वो उपोसथ करेगा। तो मरे हुए का हिसाब कैसे लगाते थे पहले? पहले पखवाड़े होते थे। पखवाड़े मतलब पंद्रह दिन का पखवाड़ा, जिसको आजकल पक्ष बोलते हैं। शुक्ल पक्ष का मतलब है, शुक्ल पक्ष का मतलब है जब चंद्रमा बढ़ता है और सफ़ेदी आती है रात में, उसको शुक्ल और सफ़ेद पक्ष बोलते थे। और कड़े पक्ष का मतलब होता है, कड़े पक्ष का मतलब होता है काला पक्ष, जबकि चंद्रमा घटता है और अमावस्या की रात आती है, अंधेरी रात आती है, उसको कृष्ण पक्ष बोलते हैं। तो पंद्रह दिन में से पहले जो तिथियां कैलेंडर होते थे वो होते थे कि जैसे पहली हो गई यानी प्रतिपदा हो गई, पटिपदा हो गई, या द्वितीया हो गई, या तृतीया हो गई, या चतुर्थी हो गई, या पंचमी हो गई, या छठ हो गई, या सप्तम हो गई, ऐसे ही एकादश, यानी कि पंद्रह तक हो गए। पंद्रहवें दिन को पूर्णमासी बोलते थे और पहले दिन को पटिपदा बोलते थे। तो किसी ना किसी का जो माँ बाप है जो मरता था, कोई पहली तारीख को मरता था, कोई दूसरी को, कोई तीसरी को, कोई चौथी को, यानी एक से लेके पंद्रह के बीच में तारीख थी। पहले तीस तारीख नहीं हुआ करती थी, ना इकतीस ना अट्ठाईस, ये कैलेंडर बाद में बना है। तो पंद्रह से ही आंकड़ा चलता था चंद्रमा के हिसाब से। तो कोई ना कोई तो उस दिन मरेगा। तो सबने दिन बांट लिए कि जिस दिन जिसके माँ बाप मरे हैं उस दिन वो उपोसथ करेगा, अपने माँ बाप के अच्छे गुणों को याद करेगा, साधना करेगा, साध करेगा, और भिक्खुओं को खाना देगा और सर भी मुंडाएगा, सारे ये काम करेगा। तो जैसे पूरे गांव में तीन परिवार ऐसे हैं जिनके द्वितीया को या तृतीया को या चतुर्थी को या पंचमी को कोई मरे हैं, तो उस दिन वो दो या तीन फैमिली मिलके सारा काम करेंगे और वो उस दिन उपवास करेंगे और वो साधना करेंगे। इस साधना को बाद में मॉडिफाइड करके श्राद्ध किया गया। और श्राद्ध जब हुआ तो ये श्राद्ध का यानी साध का नियम बाद में बदला गया। कुछ लोग जहां भिक्खु इकट्ठे होते थे वहां पर साधना करते थे, साध करते थे, और कुछ जहां भिक्खु ज़्यादा इकट्ठे होते थे, वो सात जगह होती थी पूरे भारत में, वहां पर भी वो साध करते थे, यानी कि साधना करते थे, तपस्या करते थे। पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट जगह है साध करने की, जिसको बाद में श्राद्ध बोला, वो थी आज के समय जिसका नाम बौद्ध गया है और पुराने समय में संबोधि था। संबोधि, क्योंकि bodhi तो वहां से कभी गई नहीं, मगर जब बुद्ध को यहाँ से हटाया गया, उनकी मूर्तियां दफनाई गईं, उनके भिक्षुओं को मारा गया और बुद्ध की पद्धति को पूरे भारत से ख़त्म करने की कोशिश की गई, तो ये कह दिया कि बौद्ध यहाँ से चला गया, bodhi यहाँ से चली गई, भारत से bodhi चली गई, उस जगह का नाम bodhi गया पड़ा, बोध गया पड़ा, जबकि वहाँ बोध आया है। तो वो संबोधि जगह है, संबोधि उसका नाम है। वहाँ इन दिनों यानी कि जो साध के दिन हैं, श्राद्ध के दिन हैं, साधना के दिन हैं, बुद्ध के समय और बुद्ध के बाद के समय, वहाँ बहुत ज़्यादा लोग पहुँचते हैं। वो अपना मुंडन कराते हैं, क्योंकि साधना vipassana के लिए सर पे बाल नहीं होंगे, शरीर पे बाल नहीं होंगे तो साधना vipassana अच्छी होती है। वो निरंजना रिवर है जो कि बहुत बड़ा पार्ट है उसका, वहाँ वो बैठ जाते हैं। पानी जो आता है उसमें से बारिश का आता है, इसलिए डूबने की कहीं दिक्कत होती नहीं है। वहाँ वो साधना vipassana करते हैं और वहाँ बहुत भिक्खु होते हैं, तो वहाँ भिक्खु दान को करते हैं, यानी कि उनको पिंडपात कराते हैं। उसको पिंडदान भी बोलते हैं। पिंड मतलब होता है चावल का और जो मधु होता है यानी शहद होता है उसका, और दूध का पका हुआ जो खीर होती है और उसकी पिंडी बनाते हैं। पिंडी मतलब लड्डू। आप आज भी अगर पंजाब में जाएंगे तो कहेंगे हमें तीन किलो पिंडी दे दो, तो वो तीन किलो लड्डू आपको दे देगा। तो पिंडी उसकी बनाते हैं गोल गोल, और पिंडी बनाकर उसको भोजन को दान करते हैं। वो सबसे बढ़िया भोजन माना जाता है, उत्तम भोजन, तो उसको कहते हैं पिंडदान होना है। तो यानी लोग वहाँ जाते हैं, भोजन दान का नाम पिंडदान पड़ गया। वैसे भी जो भिक्खु हैं वो पिंडपात के लिए जाते थे, वो कभी खाने के लिए नहीं जाते थे, क्योंकि पिंडपात बोला जाता था कि पिंडपात या पिंडचर्या, पिंडचर्या के लिए जा रहे हैं या भिक्खु अपनी चर्या के लिए जा रहे हैं। भिक्खु मतलब जो भ्रमर करते हुए, घूमते हुए दिखा देते हैं, उनको भिक्खु बोलते हैं। या भिक्खुणी जो भ्रमर करते हुए, घूमते हुए जो देखती हैं और दिखा देती हैं, उनको भिक्खुणी बोलते हैं। तो वो पिंडपात या पिंडचारिका या जिसको आहार भी बोलते हैं, वो आहार दान वहाँ होता है और सारे भिक्खुओं को वहाँ खाना मिलता है, क्योंकि भिक्खुओं की संख्या वहाँ ज़्यादा होती है, खुद भी लोग खाते हैं।
दूसरी जगह जो आती है, जो फ़ेमस है, वो है काशी, बनारस, सारनाथ। तीनों का नाम एक ही है या वाराणसी, चारों नाम एक ही हैं। तो सारनाथ सारनाथ के अंदर भगवान बुद्ध ने सबसे पहले भिक्षु संघ बनाया था, उसकी बड़ी मान्यता है और इसलिए दूसरे नंबर पर लोग वहाँ जाते हैं क्योंकि वहाँ भिक्षु बहुत होते हैं और वहाँ पर वो पिंडदान करते हैं, खाना दान करते हैं और अपने पूर्वजों का, अपने माता पिता को याद करते हैं, उनके गुणों की साधना vipassana करते हैं और अपने आप को पोषण करते हैं, उपपोषण करते हैं। तीसरी जगह है इसकी बोधिनाथ, यानी बोधिनाथ जिसको आज हम बुद्धनाथ या बद्रीनाथ या बद्रीनाथ बोलते हैं, वहाँ पर ये पहाड़ों में जगह है, वहाँ भी बहुत सारे भिक्खु जाके शांति से ध्यान करते हैं, तो वहाँ भोजन दान हो इसलिए वहाँ लोग जाके साध करते थे, साधना करते थे। चौथी जगह है कुरुक्षेत्र, जिसको थनेसर बोलते हैं। कुरुक्षेत्र तो नाम बाद में पड़ा हुआ है, बेसिकली वो कुरुखेत है। कुरुखेत का मतलब है कि कुरु प्रदेश है। अब तो कुरु प्रदेश छोटा सा नाम उसका कुरुक्षेत्र रह गया, पहले तो कुरु प्रदेश बहुत बड़ा था। तो उस कुरु प्रदेश का नाम तो कोई शहर का है नहीं, राज्य का है, मगर उसके राज्य के नाम पर छोटा सा एक जगह है जिसको कुरुक्षेत्र बोलते हैं, मगर वो एक्चुअल जो नाम है उसका वो थनेसर है। आज भी उस सिटी को थनेसर ही बोलते हैं। अगर आप कभी कुरुक्षेत्र जाएंगे, हरियाणा में पड़ता है, तो आप पता करेंगे कि कुरुक्षेत्र बहुत छोटा सा नया शहर है और उसके पीछे जो बसा हुआ है वो थनेसर है। थनेसर का मतलब है थेरा सिर, सिर माने हेड होता है, मुख्य होता है, और थेरा माने जहाँ थेरा लोग, थेरा भिक्खु रहते थे। तो वहाँ बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है। अभी भी वो यूनिवर्सिटी जहाँ कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी बनी हुई है, वहाँ भिक्खुओं की एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी दबी हुई है। आर्कियोलॉजिकल ऑफ इंडिया उसको खोदता नहीं है। अगर आप लोग चाहेंगे तो वहाँ उसको खुदवाएंगे तो वहाँ आपको बहुत बड़ा बिहार मिलेगा, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी मिलेगी। वहाँ बहुत लोग जाते थे पिंडदान करने के लिए, पिंडदान मतलब खाना दान करने के लिए और वहाँ पर साध करने के लिए। थनेसर पाँचवें नंबर पे आता है और जो चौथे नंबर की है वो है पैया राज्य। पैया राज्य मतलब प्रज्ञा का राज्य। इस पैया राज्य को बाद में प्रज्ञा का राज्य बोला गया, फिर इसको प्रयाग राज किया गया और बाद में जब यहाँ मुगल आए तो इसको इलाहाबाद किया गया। ये जो पैया राज्य है या प्रज्ञा राज्य है या प्रयाग राज है, यहाँ दो रिवर मिलती हैं, एक गंगा और एक यमुना। बहुत बड़े बड़े यहाँ पार्ट हैं। यहाँ बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं जो भिक्खु रहते थे और बहुत ज़्यादा साधना तप करते थे उन गंगा के और यमुना के तट पर, घाटों पर। तो यहाँ खाने की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती थी, इसलिए सारे लोग साध करने यहाँ आते थे चौथे नंबर पे और उनको दान देते थे और उनको खाना देते थे और वहाँ पर साधना करते थे। छठे नंबर की आती है मोथेरा, मथुरा, महाथेरा। यानी मोथेरा, मथुरा, महाथेरा, ये वो जगह है जिसको आप मथुरा के नाम से जाते हैं। यहाँ एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी रही है। यहाँ पूरा आठ किलोमीटर लंबर का एक अरावली का सबसे आखिरा पहाड़ है जिसपे सारे लोग साधना यानी श्राद्ध करते हैं और अपने आप को उपोषित करते हैं। ये बहुत बड़ा स्थान रहा है। यहाँ एक बहुत बड़ा बुद्ध का एक यहाँ पर संग्रहालय है और यहाँ जब भी ज़मीन खुदती है तो वहाँ पत्थर के नीचे सुदर्शन चक्र वाले बुद्ध का फोटो निकलता है। सुदर्शन चक्र माने कि यानी कि जो दर्शन देने वाला जो धम्म चक्र है उसके साथ में, सुदर्शन चक्र को धम्म चक्र बोलते हैं। तो धम्म चक्र के साथ में यहाँ बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं और धम्म चक्र यहाँ का फ़ेमस है। कोई कढ़े यहाँ का भिक्खु रहा होगा, कढ़े का मतलब है काला भिक्खु रहा होगा, जिसने इसको यूनिवर्सिटी को चलाया होगा और जो यहाँ का मुख्य महातेरा रहा होगा, उस महातेरा के नाम पर इसका नाम मथुरा पड़ा। और ये जो पर्वत है, इसका नाम पर्वत का नाम है धम्मवर्धन पर्वत, यानी धर्मवर्धन पर्वत, जिसको गोवर्धन भी बोलते हैं। गोवर्धन का मतलब है गौतम वरंग, यानी गौतम श्रेष्ठ वर्धन। गौतम के जो वरंग है, वरंग माने जो श्रेष्ठ होता है, गौतम और धम्म माने धम्म और वर्धन माने वर्धन, यानी गौतम के धम्म को बढ़ाने वाला पर्वत भी इसको बोलते हैं, जिसको गोवर्धन पर्वत के नाम से बोला जाता है। ये नागवंशियों का रहा है, क्योंकि यहाँ नाग राजाओं का पूरा राजधानी रही है और यहाँ कालिया नाग जिसको बोलते हैं, उस नाग का यहाँ पर पूरा का पूरा, क्योंकि कालिया नाग जो बोला जाता है, कोई काला भिक्खु रहा होगा, काला नाग भिक्खु रहा होगा, जो नाग वंशज रहा होगा, इसलिए काली नाग, काला नाग भिक्खु यहाँ बोला जाता है। उसको कढ़े बोलते हैं, कढ़े को संस्कृत करके किशन भी बोला जाता है और उसको कृष्ण भी बोला जाता है। तो कढ़े, कृष्ण और किशन, काला, ये सब एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, सबका मतलब ब्लैक कलर होता है। तो काले रंग का नागवंशी कोई कढ़े भिक्खु रहा होगा, जिसने पर्वत पे साधना कराता होगा और पर्वत पे धम्म को बढ़ाता होगा, इसलिए इसका धम्मवर्धन पर्वत या धम्मवर्धन या गौ, गौतम धम्मवर्धन पर्वत बोला जाता है, गोवर्धन पर्वत बोला जाता है। और जो आखिरा है वो है पुरी का जगन्नाथ। जगन्नाथ का मतलब होता है जो जगाता है, यानी कि जगन्नाथ का मतलब होता है कि जो नाथ है और जो जगाता है। जगाता है, कैसे जगाता है? धम्म में जग, जगाता है, देखना सिखाता है, जो जन जागरण करता है। और ये बुद्ध का ही स्थान रहा है जिसमें बुद्ध का कोई अनुयायी वहाँ पर लोगों को जगाता है, जागृति फैलाता है, जागरण कराता है। और नाथ परंपरा यानी कि जो नाथ हैं, जैसे जितने भी नाथ हैं, अत्ता ही अतनु नाथों से आपने नाथ परंपरा समझ सकते हैं। तो नाथ परंपरा वहीं की रही है। और जगन्नाथपुरी का मतलब है कि जगाने वाला कोई नाथ रहा है जिसने सबको विजिल किया है, सबको जगाया है, सबको धम्म दिया है। तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग साध के लिए आते हैं, श्रद्धा के लिए आते हैं। तो ये गौतम बुद्ध का यानी बुद्ध का साध है, श्राद्ध है और ये बहुत धूमधाम से मनाना चाहिए, सभी को मनाना चाहिए, इसमें उपपोषित करना चाहिए, भिक्षुओं के पास जाना चाहिए, भिक्षुओं को पुरानी परंपरा याद दिलानी चाहिए, वहाँ भिक्षुओं से आठ सील लेनी चाहिए, जिसका जिस दिन कोई माता पिता मरा है पंद्रह दिन के हिसाब से, वहाँ उसको उपपोषित करना चाहिए, भिक्षुओं को दान देना चाहिए और जीव जंतुओं को भी खिलाना चाहिए। उस उस दिन खीर बनानी चाहिए, क्योंकि आज उस पिंड को खीर बोलते हैं, खीर बनानी चाहिए और अपने माता पिता के सारे गुणों की साधना करनी चाहिए। यही सच्चा साध है, यही अच्छा साध है, इसी को श्राद्ध बोलते हैं। धन्यवाद।